Hello everyone, welcome. Now we will study the subject recent advances of DRT part second. जैसे कि अपना रिसेंट एडवांसेस में टॉपिक चल रहा था computer tomography, CT scan. CT scan के अंदर हम यहाँ पे जनरेशन्स के बारे में डिस्कस कर रहे थे और जनरेशन्स दैट मीन्स कि जो सीटी की मशीन है उसमें मॉडिफिकेशन, ठीक है। तो जैसा कि आपने यहाँ पे पढ़ा था कि सात जनरेशन्स के बारे में हमें यहाँ पे डिस्कस करना है, जिसमें से छः जनरेशन्स के बारे में हम लास्ट लेक्चर्स में डिस्कस कर चुके हैं। दैट मीन्स जो आज का हमारा एम रहेगा इस लेक्चर में वो रहेगा सेवेंथ सेवेंथ जनरेशन को डिस्कस करना। दैट मीन्स सेवेंथ और लास्ट जनरेशन जो कि इस वक्त आपकी मॉडर्न जनरेशन है और वक्त इस काम में ली जाती है। दैट मीन्स अब जो मशीन काम में ली जाती है उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। तो पीछे की जनरेशन्स के बारे में अगर डिस्कस किया जाए तो मेनली आपकी छः जनरेशन थी। छः जनरेशन में जो आपकी मेन जो फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ जनरेशन थी, जिसमें ज़्यादा मॉडिफिकेशन किए गए थे, ठीक है, उनके डिसएडवांटेज थे क्योंकि बिकॉज उस वक्त स्टार्टिंग थी सिटी की, ठीक है, तो उस वक्त उसमें डिसएडवांटेज बहुत ज़्यादा आए मशीन्स के अंदर। कभी डिटेक्टर्स बढ़ाए गए तो कभी पेंसिल बीम को फ़ैन बीम में कन्वर्ट किया गया, कभी कोलीमीटर लगाए गए तो कभी कोलीमीटर हटाए गए। तो ये सारी चीज़ें वहाँ पे प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा और हमने मशीन को फोर्थ जनरेशन में मॉडिफाई किया था। फोर्थ जनरेशन में मॉडिफाई करने के लिए करने के बाद में कुछ स्पेशल डायग्नोस्टिक प्रोसीजर करने के लिए हमने फिफ्थ जनरेशन इन्वेंट की, ठीक है। और देन उसके बाद में फोर्थ जनरेशन को और मॉडिफाई किया, जिसको हम फिर sixth generation that means helical CT के नाम से जानते हैं। और हेलिकल सिटी में क्या था कि आपका जो एक्सरे ट्यूब का मोशन है उसके साथ साथ में दैट मीन्स एक्सरे ट्यूब जब रोटेट करती है तो उसके साथ साथ में पेशेंट का जो काउच होता है दैट मीन्स काउच भी वहाँ पे मूव करता है और काउच मूव करने के कारण में वहाँ पे जो स्लाइसेस बनती है वो लाइक हेलिकल, दैट मीन्स उनकी जो स्ट्रक्चर होती है वो हेलिकल स्ट्रक्चर होती है। जैसा कि हमने लास्ट लेक्चर में इमेजेस के थ्रू, डायग्राम्स के थ्रू और थ्योरी के थ्रू अच्छे से समझा था। तो हमने वहाँ पे देखा था कि फोर्थ जनरेशन को दैट मीन्स फोर्थ जनरेशन में उन्होंने कुछ चीज़ें ऐड की, for example slip rings add किए थे, ब्रूशेज ऐड किए थे, ठीक है। In that means fourth generation को मॉडिफाई करके ही सिक्स्थ जनरेशन बनाई गई थी, ठीक है। और उसका हेलिकल सिटी नाम इसलिए रखा गया था क्योंकि उसमें जो स्कैनिंग होती थी वो कौन सी स्कैनिंग होती थी, हेलिकल स्कैनिंग होती थी। आज हम बात करते हैं अपनी सेवन्थ जनरेशन की। तो जो सेवन्थ जनरेशन है उसका भी एक स्पेशल नाम रखा गया है जो कि है आपका मल्टी स्लाइस CT scan.
अब जैसा कि जो आपका हेलिकल सीटी था वहाँ पे भी आप जो हेलिकल वर्ड था वो पूरी जो मशीन थी उसके मॉडिफिकेशन से रिलेटेड था, ठीक है। तो यहाँ पे भी अगर अपन बात करते हैं मल्टी स्लाइस की, ठीक है, तो मल्टी स्लाइस that means यहाँ पे सिंगल, वहाँ पे जो स्लाइसेस जो आपकी फोर्थ जनरेशन थी, थर्ड जनरेशन थी, इनमें भी स्लाइसेस में अपन इमेज लेते थे, बट वहाँ पे जो स्लाइसेस होती थी वो सिंगल स्लाइसेस होती थी, ठीक है। बट यहाँ पे क्या होगा कि हम मल्टी स्लाइसेस में इमेज लेंगे। अब वो किस तरीके से लेंगे वो अब हम यहाँ पे पढ़ते हैं। मल्टी स्लाइस CT scan, इसकी शॉर्ट फॉर्म अगर बात की जाए तो M S C T uses seventh generation C T that employs multi detector array M D A. That means कि मल्टी स्लाइस जो CT scan है वो आपकी सेवन्थ जनरेशन है, ठीक है। और इसमें इन्होंने मॉडिफिकेशन जो किया, that means जो मेन मॉडिफिकेशन था वो था multi detector array, M D A. Detector array समझते हो, वहाँ पे आप सॉलिड डिटेक्ट स्टेट डिटेक्टर या फिर आपके जो आयोनाइजेशन डिटेक्टर्स है, डिटेक्टर्स के यहाँ पे बात हो रही है, बट एरे का मतलब अरेंजमेंट। और यहाँ पे मल्टी डिटेक्टर का मतलब अब क्या होगा कि वहाँ पे भी डिटेक्टर की संख्या आपकी ज़्यादा थी, बट यहाँ पे सिंगल डिटेक्टर यूज़ ना करके मल्टी डिटेक्टर यूज़ किया जाएगा। अब जैसा कि आपके यहाँ पे दो चीज़ें कंफ्यूज हो रहे हो आप, एक तो ऐसा कि वहाँ पे भी स्लाइसेस तो ज़्यादा ली जाती थी, बट अपन बात कर रहे हैं कि सिंगल स्लाइस मल्टी स्लाइस, और दूसरा डिटेक्टर्स, डिटेक्टर वहाँ पे भी अपने क्या थे, संख्या में ज़्यादा थे, बट फिर भी हम बात कर रहे हैं यहाँ पे सिंगल डिटेक्टर एरे और मल्टी डिटेक्टर एरे। तो ये जो आपका कंफ्यूजन है, ये आपका कंफ्यूजन जस्ट अभी इस स्लाइड के बाद में हम इसका डायग्राम देखेंगे, डायग्राम देखते ही आपका ये कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। The M D A is a multiple solid state detector design in rows and columns. Example sixteen into sixteen is equal to two fifty six pixels. That means यहाँ पे जो मल्टीपल डिटेक्टर्स अरेंज किए जाते थे वो रो और कॉलम दोनों में अरेंज किए जाते थे। तो जैसा कि अगर एग्जांपल अपन लेके चले, यहाँ पे सिक्सटीन इंटू सिक्सटीन का इन्होंने एग्जांपल लिया, तो एक मैट्रिक्स बनेगी, मैट्रिक्स में फिर पिक्सल होगा और पिक्सल में फिर वॉक्सल होगा, और यहाँ पे आपके दो सौ छप्पन पिक्सल्स बनती है। तो जैसा कि हमने टर्मिनोलॉजीज में बात की थी पिक्सल्स की, वॉक्सल्स की, मैट्रिक्स की, वो टर्मिनोलॉजीज अभी तक अपनी पाँच जनरेशन छः जनरेशन में काम में नहीं आई। तो that means वो टर्मिनोलॉजी हमने किसके लिए पढ़ी थी, मल्टी स्लाइस सीटी के लिए यहाँ पे उसको पढ़ा था, ठीक है। It has separate data acquisition channel for each detector and electrically one can combine a group of detector element. That means कि जो आपका ईच डिटेक्टर है, हर डिटेक्टर वो अलग से डाटा एक्वायर करता है, स्टोर करता है, कलेक्ट करता है, and electrically one can combine with a group of. But electrically क्या होता है, आपका एक डिटेक्टर अदर डिटेक्टर से भी क्या रहता है, कनेक्टेड रहता है, या फिर डिटेक्टर्स के ग्रुप से कनेक्टेड रहता है। तो अब हम बात करते हैं डायग्राम के थ्रू।
तो जैसा कि आप यहाँ पे दो सिटी की डायग्राम देख रहे हो, अपना एक तो मल्टी स्लाइस सिटी और एक आपका नॉर्मल सिटी, जिसमें अभी तक अपनी पाँच जनरेशन छः जनरेशन थी। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि डिटेक्टर्स जो हैं वो नंबर्स में ज़्यादा हैं, बट लीनियर अरेंजमेंट है इनका, ठीक है। तो इसलिए इनको सिंगल स्लाइस डिटेक्टर कहा जाता है, बिकॉज सिंगल स्लाइस और सिंगल डिटेक्टर, बिकॉज इनमें केवल एक लंबा डिटेक्टर होता था, फिर उसके बाद में दूसरा एक लंबा डिटेक्टर, दैट मीन्स वो डिटेक्टर अपनी जगह पे एक ही था। बट अगर अपन जैसे कि एम एस सी टी की बात करते हैं, अपनी मल्टी स्लाइस सिटी की, तो यहाँ पे अपन बात करते हैं तो जैसे देख सकते हो कि जो आपका जो सिंगल डिटेक्टर था उसको भी इन्होंने पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, और जैसे अपन उसको पार्ट्स में डिवाइड करते हैं तो यहाँ पे आपकी मैट्रिक्स बनती है और मैट्रिक्स में फिर पिक्सल्स और वोक्सल्स आते हैं। तो दैट मीन्स कि यहाँ पे क्या होगा, अपन किसी भी बॉडी ऑर्गन की अगर इमेज ले रहे हैं तो उसका डाटा क्या कर लिया अपन ने, डिवाइड कर लिया। डिवाइड करने से क्या होगा, जो चीज़ें हमें रिमूव करनी है उनको हम अच्छे से रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। जो डाटा अपने को चाहिए उसकी इमेज क्वालिटी आपको यहाँ पे क्या मिलेगी, अच्छी मिलेगी। और दूसरा, जितना डाटा आपको स्कैन करना उतना ही अपन यहाँ पे स्कैन करके आपकी मशीन या जो आपकी मशीन है वो रिकंस्ट्रक्ट, इमेज को रिकंस्ट्रक्ट करके देगी, ठीक है। तो आप दोनों मशीन्स में देख सकते हो कि आपकी जो एक्सरे है वो फैन बीम यूज़ कर रहे हैं, स्कैन स्लाइस, स्लाइसेस के बाद में नीचे जो मेन जो यहाँ पे मॉडिफिकेशन किया है वो इन्होंने डिटेक्टर में किया है। जैसे ही इन्होंने सिंगल डिटेक्टर से मल्टीपल डिटेक्टर किया, आपकी स्लाइसेस भी कैसी हो गई, सिंगल स्लाइस से मल्टीपल स्लाइस हो गई। दैट मीन्स अब एक ही स्लाइस के भी क्या हो गए थे, पार्ट्स हो गए थे। और पार्ट्स होने से क्या हो गया, तो आपको पता है कि अपना अपन कौन सी स्कैनिंग कर रहे हैं, कंप्यूटेड टोमोग्राफी। और टोमोग्राफी में अपना क्या एम होता है कि जो पार्ट अपने को नहीं चाहिए उसको रिमूव करना। तो यहाँ पे अगर अपने पास पार्ट्स ज़्यादा होंगे तो दैट मीन्स कि जो डाटा अपने को चाहिएगा अपने को केवल उसी की इमेज मिलेगी, बाकी का डाटा यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा रिमूव हो जाएगा। और जैसा कि वो जो डायग्राम था वो आपका समझने के लिए था, बनाने के लिए नहीं था। अगर बना सकते हो तो आपकी इच्छा है, बट ये जो डायग्राम है ये आपके बनाने के लिए यहाँ पे आप समझ सकते हो कि किस तरीके से डिटेक्टर्स अरेंज किए गए हैं और किस तरीके से आपकी स्लाइसेस बनती है। Slice one, slice two, slice three and slice four. मतलब एक ही स्लाइस को आपने क्या कर दिया, फर्दर स्लाइसेस के अंदर डिवाइड कर दिया, इसीलिए इसको कहा जाता है मल्टी स्लाइस और या फिर मल्टीपल डिटेक्टर CT scan. अब अपन नेक्स्ट बात करते हैं इसकी थ्योरी की। डायग्राम्स आपको इसीलिए दिखाए गए थे यहाँ पे ताकि आपके समझने में प्रॉब्लम ना हो। It is available in two designs. जैसे कि मल्टी स्लाइस सिटी की बात करते हैं तो जैसे मल्टीपल डिटेक्टर्स की अगर अपन यहाँ पे बात करेंगे तो इसकी दो डिज़ाइंस है, एक है एडेप्टिव एरे और एक है लीनियर एरे। अब जैसा कि एरे के बारे में मैंने आपको बता दिया था पहले भी, ट्रांसड्यूसर में भी ये वर्ड आया था, अपना डिटेक्टर्स में भी आ रहा है, एरे अरेंजमेंट के लिए होता है। तो जैसा कि इन्होंने लीनियर की बात की, सबसे पहले अपन लीनियर की बात करते हैं। लीनियर दैट मीन्स कि सारे के सारे जो एक लाइन में जो डिटेक्टर्स अरेंज होंगे। दूसरा है यहाँ पे अडेप्टिव। इन दोनों में मेन डिफरेंस आप समझ सकते हो कि जो आपका लीनियर एरे होता है वहाँ पे जितने भी आपके डिटेक्टर्स आप यूज़ कर रहे हो उन सबकी विड्थ लेंथ या फिर जैसे कि बात किया अपन डायमेंशन की बात करें, डायमेंशन क्या होंगे, सेम होंगे, बट जो आपके एडेप्टिव एरे होंगे वहाँ पे उनके डायमेंशंस सेम नहीं होंगे। उनका अरेंजमेंट तो उनका भी लीनियर ही होगा, जैसा कि अरेंजमेंट आपका लीनियर एरे का है, या फिर जैसा आप डायग्राम में पीछे देख रहे थे, डायग्राम में देखा था, सेम वैसा का वैसा ही अरेंजमेंट होगा दोनों का, बट डिफरेंस दोनों में इतना होता है कि एडेप्टिव में क्या होता है कि इनका डायमेंशन सेम नहीं होता, सारे के सारे जो डिटेक्टर्स होते हैं इन सब का डायमेंशन अलग-अलग होता है, बट लीनियर एरे में सब डिटेक्टर्स का डायमेंशन सेम होगा। तो दो डिज़ाइन में आपकी मशीन अवेलेबल होती है। M S C T multiple slice C T uses third generation C T with helical scanning and low voltage slip ring. जैसा कि हमने सिक्स जनरेशन में बात की थी कि जो आपकी सिक्स जनरेशन सिटी थी वो फोर्थ जनरेशन को मॉडिफाई की गई थी, वैसे ही आपकी जो मल्टीपल स्लाइस सिटी है वो थर्ड जनरेशन को मॉडिफाई किए गए। थर्ड जनरेशन सिटी को हमने मॉडिफाई किया विद हेलिकल स्कैनिंग, और उसमें कौन सी मिलाई इन्होंने, सिक्स्थ मिलाई। तो जैसा कि अगर आप समझ सकते हो सिक्स्थ में आपकी कौन सी थी, फोर्थ थी। अब जो आपकी मल्टीपल स्लाइस है उसमें इन्होंने थर्ड काम में ले ली और सिक्स्थ भी काम में ले ली, तो फोर्थ अपने आप आ गई। तो that means यहाँ पे कितने जनरेशन को इन्होंने इन्वॉल्व कर लिया, थर्ड जनरेशन को भी इन्वॉल्व कर लिया, फोर्थ जनरेशन को भी इन्वॉल्व कर लिया, और साथ में sixth generation that means helical scanning को भी इन्होंने इन्वॉल्व कर लिया। That means कि तीनों मशीनों को इन्होंने ज्वाइन करके एक नई मशीन यहाँ पे बनाई। And low voltage slip rings, जैसा कि हमने सिक्स जनरेशन में बात की थी वहाँ पे स्लिप रिंग्स काम में ली जाती थी, यहाँ पे भी इन्होंने स्लिप रिंग काम में ली बट लो वोल्टेज काम में ली। The collimator spacing is wider and more X-rays are used in producing image data. यहाँ पे जो कोलिमेटर का जो स्पेस था वो इन्होंने और वाइड कर दिया ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा डाटा कलेक्ट कर सकें। Opening of the collimator in a single array scanner increase the slice thickness but reduces spatial resolution in the slice thickness dimension. That means कि जैसे ही अपन कोलिमेटर को ज़्यादा ओपन करते हैं किसी भी सिंगल एरे स्कैनर में, that means single detector के अंदर, तो वहाँ पे क्या होता है, इंक्रीजेज द स्लाइस थिकनेस, वो स्लाइस की थिकनेस को इंक्रीज करता है। जैसा कि हमने सिक्स जनरेशन में भी पढ़ा था कि अब या फिर अपन ने थर्ड जनरेशन में ये चीज़ें डिस्कस की थी कि जो आपका कोलिमेटर की जो ओपनिंग है वही डिस-, आपको डिसाइड करती है कि कितनी स्लाइस की थिकनेस होगी। But reduces spatial resolution, but इसमें क्या होता है, थिकनेस तो बढ़ जाती है लेकिन रेजोल्यूशन कम हो जाता है। In the slice thickness dimension, जो आपकी स्लाइस की थिकनेस की जो डायमेंशन है वो आप बढ़ा लोगे, बढ़ जाएगी। जैसे जैसे आप कोलिमेटर को ओपन करोगे स्लाइस की थिकनेस बढ़ेगी, बट जो इमेज का जो रेजोल्यूशन है वो डिक्रीज हो जाता है। तो यहाँ पे आपने देखा कि मल्टीपल स्लाइस में that means multiple detector, अपन दोनों बात एक ही कर रहे हैं यहाँ पे, multiple slice that means multiple detector ही हो रहा है यहाँ पे। जब तक मल्टीपल डिटेक्टर यहाँ पे नहीं होंगे मल्टीपल स्लाइसेस नहीं बनेंगी।
Hence slice thickness is controlled by the detector size, not by the collimator. That means कि जो अभी अपन ने बात की कि जो आपकी जो कोलिमेटर है वो स्लाइस की थिकनेस को क्या कर रहा था, कंट्रोल कर रहा था। ये आपका कौन सी जनरेशन में था, थर्ड और सिक्स जनरेशन में, बट ऐसा सेवन्थ जनरेशन में नहीं है। सेवन्थ जनरेशन में स्लाइस की थिकनेस को कौन कंट्रोल करता है, डिटेक्टर, ठीक है। Hence the slice thickness is controlled by the detector size. Detector की जो साइज होगी उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे आपकी स्लाइस की थिकनेस आपको मिलेगी। Hence the detector pitch is defined as the, तो जैसा कि अपनी सिक्स जनरेशन में थी वहाँ पे अपन ने क्या किया था, कोलिमेटर पिच को डिफाइन किया था। अब यहाँ पे आपकी जो स्लाइस की थिकनेस है वो कौन डिफाइन कर रहा है, डिटेक्टर डिफाइन कर रहा है। तो अपन यहाँ पे डिटेक्टर पिच को डिफाइन करेंगे और डिटेक्टर पिच आपकी क्या होती है, detector pitch is equal to total movement पर 360 डिग्री रोटेशन gantry upon detector width. जैसा कि आपका कोलिमेटर पिच में अपन ने जो रोटेशन था आपका एक्सरे ट्यूब का उसको कोलिमेटर की विड्थ से डिवाइड किया था, वैसे यहाँ पे डिटेक्टर की विड्थ इससे डिवाइड करेंगे, ठीक है। The collimator pitch and detector pitch of a given CT is related as follows. और जो सिक्स्थ और सेवन जनरेशन दोनों आपकी जो हेलिकल सिटी और मल्टीप्लाई सिटी है, मल्टीपल स्लाइस या फिर मल्टी स्लाइस जो सिटी है, इसमें जो अपन ने बात की यहाँ पे डिटेक्टर पिच की और कोलिमेटर पिच की, तो इन दोनों के बीच में भी एक रिलेशन होता है और वो रिलेशन क्या है, collimator pitch is equal to detector pitch upon N. और एन क्या है यहाँ पे, where N is equal to number of detector array in multi slice CT. कि मल्टीपल जो आपकी मल्टी स्लाइस सिटी है उसमें कितने नंबर ऑफ डिटेक्टर्स यूज किए गए हैं। The number of x-ray detected in is 4 times higher than that of a single array of 1.25 mm। जैसा कि अगर अपन मल्टीपल या फिर मल्टी स्लाइस सिटी की बात करें तो comparison to the single slice, तो सिंगल स्लाइस में जो आपका एक पॉइंट दो पाँच एम एम का जो डिटेक्टर होता था उसके अकॉर्डिंग या फिर उससे अगर अपन कंपेयर करें तो आपके मल्टी स्लाइस सिटी में आपकी जो एक्सरेज डिटेक्ट की जाती हैं वो 4 गुना ज़्यादा की जाती हैं। ऑब्वियसली बात, अगर आप 4 गुना ज़्यादा एक्सरेज डिटेक्ट करोगे that means आप 4 टाइम्स किसी भी जो बॉडी ऑर्गन है उसकी जो आप डाटा कलेक्ट कर रहे हो वो भी आपका कैसा है, 4 टाइम्स ज़्यादा है। तो that means आपको, आपके पास यहाँ पे ज़्यादा डाटा कलेक्ट होगा और ज़्यादा डाटा कलेक्ट होगा that means diagnosis आप किसी भी बॉडी ऑर्गन का अच्छे से कर पाओगे। Further, 2.5 mm, 3.75 mm, 5 mm slices may be obtained from the same acquisition by combining more than one detector signal. यहाँ पे अपना जो सिक्स जो आपकी जनरेशन थी वहाँ पे सिंगल स्लाइस अपन डिटेक्टर यूज़ कर रहे थे। जैसे अपन डिटेक्टर्स की संख्या बढ़ाते हैं, डिटेक्टर्स की संख्या बढ़ाने से हम यहाँ पे स्लाइसेस की थिकनेस भी इंक्रीज़ कर सकते हैं। 2.5 एम एम की अपन स्लाइस भी यहाँ पे ले सकते हैं, 3.75 एम एम की स्लाइस थिकनेस भी अपन ले सकते हैं और 5 एम एम की स्लाइस थिकनेस भी अपन यहाँ पे ले सकते हैं। Thus, this machine uses maximum X-ray output by reducing heat loading of the machine, resulting in better efficiency. तो आपकी ये जो मशीन थी यहाँ पे क्या था, एक्सरेज ये ज़रूर ज़्यादा काम में ले रही थी। ऑब्वियसली बात है डिटेक्टर्स ज़्यादा होंगे फ़ैन बीम की यहाँ पे इनको साइज़ इंक्रीज करनी पड़ेगी, ज़्यादा डाटा चाहिए तो आपको ज़्यादा रेडिएशंस भी चाहिएंगे, और ज़्यादा रेडिएशन चाहिएंगे तो आपकी क्या होगा, जो हीट, जो एनोड की हीट कैपेसिटी है वो आपको that means वो इंक्रीज होगी। तो उसका जो हीट लोडिंग था उसको भी इन्होंने क्या कर दिया, कम कर दिया, ताकि वो कम गर्म हो, वहाँ पे हीट कम निकले। ये भी इन्होंने मॉडिफिकेशन किया। By reducing the heat loading of the machine, जो मशीन की जो टोटल की जो, जो हीट लोडिंग थी वो भी कम कर दी गई थी, रिजल्टिंग इन बेटर एफिशिएंसी। तो सारा का सारा जो आपको रिजल्ट मिल रहा था वो एक अच्छी एफिशिएंसी में यहाँ पे मिल रहा था। These CT scanner are available in 8, 16, 64 और हायर स्लाइसेज मॉडल। तो यहाँ पे जैसा कि अगर आप बात करते हो कि इनके स्लाइसेज की जो मॉडल्स की बात की जाती है तो ये आपको 8, 16 और 64 स्लाइसेज में मिलती है। That means अगर अपन 8 की बात करते हैं यहाँ पे, तो एक मैट्रिक्स की यहाँ पे अगर बात की जाए, आजकल जो और अपनी जो मॉडर्न आ रही हैं वो 256 में भी आ रही हैं, ठीक है। That means रो और कॉलम, ठीक है, की बात की जाए तो यहाँ पे 8 रो और 8 कॉलम होंगी, 16 रो और 16 कॉलम होंगी और 64 रोज और 64 कॉलम्स होंगी। जितनी ज़्यादा आप स्लाइसेस बढ़ाओगे उतनी ज़्यादा आपको इमेज अच्छी मिलेगी, डाटा अच्छा मिलेगा, डाटा, डाटा ज़्यादा मिलेगा। That means यहाँ पे जो भी आप डायग्नोसिस कर रहे हो वो अच्छे से कर पाओगे, बढ़िया कर पाओगे, उसकी क्वालिटी अच्छी होगी। तो ये आपकी थी multi slice CT. Multi slice CT की हमने बात कर ली कि किस तरीके से इन्होंने इसमें मॉडिफिकेशन किया। That means कि पीछे की जितनी भी जनरेशन थी उनको, that means आपकी जो फर्स्ट जनरेशन थी, सेकंड जनरेशन थी, उसको मॉडिफाई करके थर्ड बनाई गई थी, उसको मॉडिफाई करके फोर्थ बनाई थी। इन्होंने थर्ड भी काम में ले ली, फोर्थ भी काम में ले ली, ठीक है, और इन्होंने सिक्स्थ जनरेशन भी काम में ले ली। फिफ्थ जनरेशन अपन यहाँ पे इसलिए काम में नहीं ले पाए क्योंकि फिफ्थ, फिफ्थ जनरेशन एक स्पेशल जनरेशन थी, स्पेशल डायग्नोस्टिक प्रोसीजर के लिए वो बनाई गई थी। अब अपन बात करते हैं यहाँ पे एम एस सी टी की एडवांटेजेस की, इसकी फ़ायदे क्या थे। M S C T multi slice C T special feature include faster rotation. इसका रोटेशन क्या था, फास्ट था। ऑब्वियसली बात है अगर रोटेशन फास्ट होगा तो आपका जो एक्सपोजर टाइम बात करें अपन या फिर स्कैनिंग टाइम की बात करें वो रिड्यूस हो जाएगा। शॉर्टर एक्सपोजर टाइम, इसका शॉर्टर जो मतलब एक्सपोजर टाइम था वो कम था। विद इम्प्रूव्ड रेजोल्यूशन, रेजोल्यूशन इसका अच्छा था, इमेज क्वालिटी आपको अच्छी मिल रही थी। विद थिनर स्लाइसेज, स्लाइसेज की थिकनेस भी क्या हो चुकी थी, कम हो चुकी थी। That means इन्होंने सिंगल स्लाइसेज का भी क्या कर दिया था, पार्ट्स में डिवाइड कर दिया था। और तो ऑब्वियस सी बात है कि आपके स्लाइसेज की थिकनेस आपको कम मिलेगी। थ्री डी एनाटॉमिकल रिकंस्ट्रक्शन, यहाँ पे इमेजेस की थ्री डी इमेज भी बनाई जा सकती थी, जो आपकी बॉडी ऑर्गन जिसका आप डायग्नोज कर रहे हो उसके आप थ्री डी इमेज बना सकते थे।
And increased volume coverage per unit time. और पर यूनिट टाइम में जो वॉल्यूम, जो आयतन आप जो भी बॉडी ऑर्गन को आपको कवर करना है उसका अमाउंट बढ़ा दिया गया था यहाँ पे। That means per unit time में हम ज़्यादा से ज़्यादा डाटा यहाँ पे एक्वायर कर रहे थे। Its clinical application includes, that means इसको सबसे ज़्यादा कहाँ पे काम में लिया जाता है, या फिर अपन एप्लीकेशंस की बात करें तो एंजियोग्राफी में। वर्चुअल एंडोस्कोपी क्या होती है आपकी, कि जितनी भी कोलोन्स है आपकी, स्मॉल इंटेस्टाइन है, लार्ज इंटेस्टाइन है, इन सब की थ्री डी इमेज लेना, उसको अपन बोलते हैं वर्चुअल एंडोस्कोपी। तो that means उनकी भी हम क्या कर सकते थे, थ्री डी इमेज ले सकते हैं। Creation of three D images using specialised logarithms, that means जो आपका यहाँ पे कंप्यूटर की अगर बात की जाए तो कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर की बात करते हैं, वहाँ पे कैलकुलेशन होती है, इक्वेशंस होती हैं, इमेजेस रिकंस्ट्रक्ट की जाती हैं। तो वहाँ पे लोगरिथम, that means log की सहायता से हम क्या कर सकते हैं, थ्री डी इमेजेस बना सकते हैं। ये आपके क्या थे, इसके एडवांटेज थे, मल्टी स्लाइस सीटी के एडवांटेज थे। तो ऑब्वियस सी बात है कि जो आपकी मल्टी स्लाइस सीटी के जो एडवांटेज है वो ही आपकी क्या थे यहाँ पे ऑल ओवर अपन अगर सीटी की बात करें तो वो भी क्या थे, एडवांटेज थे। Because सबसे मॉडर्न और एडवांटेजियस जो मशीन है वो आपकी मल्टी स्लाइस सीटी ही, और अभी भी इसी में इसमें भी मॉडिफिकेशन आ रहे हैं, बट उसको हम एज ए जनरेशन काउंट नहीं कर सकते, because यहाँ पे सेवन्थ जनरेशन को ही काम में लेके केवल और केवल जो डिटेक्टर्स की संख्या है वो बढ़ाई जा रही है। That means जो मल्टीपल स्लाइस जो सीटी थी या फिर मल्टी स्लाइस सीटी थी उसमें स्टार्टिंग में इन्होंने एट काम में ली, फिर सिक्सटीन, फिर सिक्सटी फोर, अब टू फिफ्टी सिक्स भी स्लाइसेज अपन काम में लेते हैं। अब अपन बात कर रहे हैं अपने कंप्यूटर टोमोग्राफी के बेनिफिट्स की। That means generation की बात हो गई, आपके कंपोनेंट्स की बात कर ली, आपने प्रिंसिपल्स की बात कर ली यहाँ पे। अब अपन बात करेंगे यहाँ पे बेनिफिट्स की, that means advantage of the computer tomography. Total जो आपका कंप्यूटर टोमोग्राफी स्कैनिंग है उसके क्या एडवांटेज होंगे। It is painless, non invasive and accurate procedure. ये एक ऐसा प्रोसीजर है जिसमें कोई पेन नहीं होता है, नॉन इन्वेसिव, कोई सर्जरी नहीं करनी पड़ती अपने को, एंड एक्यूरेट, एकदम एक्यूरेट प्रोसीजर किया जाता है। Ability to image bone, soft tissue and blood vessels all at same time. एक ही टाइम में, मतलब एक ही बार में अपन तीनों चीज़ों की इमेज ले सकते हैं, बोन की भी ले सकते हैं, सॉफ्ट टिश्यूज़ की भी ले सकते हैं और ब्लड वेसल्स की भी ले सकते हैं। It provide very detail image of any type of tissue. कोई भी टाइप का टिश्यू हो, चाहे वो बोन हो या फिर कोई ब्लड वेसल्स हो, उसकी जो इमेजेस होती हैं वो वेरी डिटेल्ड होते हैं यहाँ पे। That means अच्छे से अपने को हर चीज़ के बारे में वहाँ पे पता चल जाता है। थ्री डी इमेजेस होती हैं, बहुत ज़्यादा डिटेल यहाँ पे अपने को मिल जाती है। Fast and simple procedure in emergency cases. जैसा कि अगर अपन इमरजेंसी केसेस की बात करें, जो आपके आरटीए के जो पेशेंट होते हैं, रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट जिसको हम बोलते हैं, या फिर कोई और इमरजेंसी का केस होता है, तो उसमें जो सबसे ज़्यादा प्रेफर की जाती है वो सीटी प्रेफर की जाती है। फॉर एग्जांपल कोई भी आपका एक्सीडेंट का केस है तो ऑब्वियसली बात है एक्सीडेंट के केस के अंदर टिश्यू भी आपका डैमेज हो सकता है, आपकी बोन भी डैमेज हो सकती है। अब वहाँ पे अगर पेशेंट आपका अनकॉन्शियस है तो जब तक पेशेंट अनकॉन्शियस होगा आपको पता नहीं चलेगा कि कहाँ पे पेन हो रहा है और आपको कौन सी बॉडी पार्ट का एक्सरे करके पता करना है कि कौन सी बोन फ्रैक्चर हुई है या नहीं हुई है। तो इसलिए अपन वहाँ पे सीटी को प्रेफर करते हैं। होल बॉडी की सीटी की जाती है तो होल बॉडी की सीटी के अंदर जितने भी आपके बोन्स के फ्रैक्चर डैमेज हुए हैं, बोन डैमेज हुए हैं, उनके बारे में पता चल जाएगा। जितने भी टिश्यू डैमेज हुए हैं उन टिश्यू के बारे में पता कर सकते हैं। That means हम एक स्कैन में पूरी बॉडी के बारे में यहाँ पे पता कर सकते हैं। तो इसलिए जितनी भी इमरजेंसी केसेस होती हैं वहाँ पे सबसे ज़्यादा सीटी ही प्रेफर की जाती है और फास्ट और सिंपल प्रोसीजर होता है ये। अपन जल्दी भी कर सकते हैं, सिंपल प्रोसीजर है, आसानी से पूरी बॉडी के बारे में अपने को यहाँ पे पता चल जाता है। Cost effective imaging for a wide range of clinical problems. जो भी जितनी भी क्लिनिकल प्रॉब्लम्स है वहाँ पे कॉस्ट इफेक्टिव इमेजिंग होती है। That means कि जितना अपना यहाँ पे पैसा लगता है उतना अपने को डायग्नोसिस ये करके दे देता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि पैसा ज़्यादा लग रहा है बट इमेजिंग में अपने को डायग्नोसिस कम पता चल रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे कॉस्ट इफेक्टिव होती है ये, जितना कॉस्ट इसमें लगता है डायग्नोसिस उतना अच्छा अपने को ये करके देती है। Less sensitive to patient movement than M R I. अगर जैसा कि अपन कंपैरिजन करें एम आर आई से, तो एम आर आई में क्या होता है कि स्मॉल मूवमेंट से भी आपकी इमेज डिस्ट्रॉय हो जाती है, ख़राब हो जाती है। ऐसा यहाँ पे नहीं होता, ये बहुत कम सेंसिटिव होती है पेशेंट के मूवमेंट से। अगर कंपैरिजन किया जाए एम आर आई से, ठीक है, अपन एम आर आई से कंपैरिजन कर रहे हैं, सेंसिटिव ये भी होती है, यहाँ पे भी मोशन आर्टिफैक्ट्स आते हैं। That means अगर पेशेंट मूव करेगा तो मोशन आर्टिफैक्ट आपको दिखाई देंगे, बट अगर कंपैरिजन किया जाए एम आर आई से तो एम आर आई के कंपैरिजन में यहाँ पे कम मोशन आर्टिफैक्ट आपको देखने को मिलेंगे। डायग्नोसिस में eliminate the need of surgery and surgical biopsy. इस डायग्नोसिस से हमने एक चीज़ और एलिमिनेट कर दी, एक चीज़ और रिमूव कर दी थी, need for surgery and surgical biopsy. कई बार क्या होता है कि किसी भी टिश्यू की अगर अपने को बायोप्सी करनी होती है तो वहाँ पे सर्जरी करनी पड़ती है। सर्जरी करने के बाद हम टिश्यू के क्या निकालते हैं, छोटा सा अमाउंट लेते हैं और फिर उसके लैब के अंदर एग्जामिनेशन किया जाता है। वो भी यहाँ पे एलिमिनेट हो चुका था because हम थ्री डी इमेजेस से बहुत ज़्यादा उस टिश्यू के बारे में एग्जामिन कर सकते हैं, डायग्नोसिस कर सकते हैं, जिससे हमको वहाँ पे सर्जरी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, या फिर सर्जिकल बायोप्सी की बात की जाए तो वो भी अपने को करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हम ऐसा नहीं कर रहे कि, या फिर हम ऐसा नहीं कह रहे हैं यहाँ पे कि जितनी भी सर्जिकल बायोप्सी थी वो एलिमिनेट कर दी थी, बट बहुत सारी सर्जिकल बायोप्सी एलिमिनेट कर दी गई थी, रिमूव कर दी गई थी इस प्रोसीजर के द्वारा।
No radiation remain in the patient body after CT examination. जैसा कि आपको पता है कि सीटी के अंदर बहुत ज़्यादा एनर्जी की रेडिएशंस यूज़ की जाती है, तो यहाँ पे जितनी भी रेडिएशंस होती हैं वो सारी की सारी ट्रांसमिट होकर बाहर हो जाती हैं, पेशेंट की बॉडी के अंदर नहीं रुकती। इस वजह से यहाँ पे जो पेशेंट को डोज है वो कम लगती है। वैसे देखा जाए तो एक्सरे के कंपैरिजन में अगर बात करें तो एक्सरे के कंपैरिजन में सीटी में डोज ज़्यादा लगती है, बट एफिशिएंट लगती है, that means इतनी भी ज़्यादा नहीं लगती है। तो ये सब थे आपके सीटी के एडवांटेज, ठीक है, बेनिफिट्स अपने क्या। अब अपन बात करते हैं इसके डिसएडवांटेजेस की, that means risk क्या क्या है। अगर अपन किसी भी पर्सन की या फिर किसी भी बॉडी ऑर्गन की अपन अगर सीटी कराते हैं, कंप्यूटर टोमोग्राफी स्कैनिंग कराते हैं, तो उसमें अपने को क्या क्या डिसएडवांटेज हो सकते हैं उनके बारे में भी हम डिस्कस कर लेते हैं। डिसएडवांटेज हालांकि इसके बहुत कम है, बट फिर भी एक बार उनको डिस्कस कर लेते हैं। Risk of the CT scanner, slightly increase in cancer from larger amount of radiation. Radiation ज़्यादा लगने की वजह से यहाँ पे कैंसर के होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। अगर अपन एक दो सीटी कराते हैं उसमें कुछ नहीं होता, बट अगर बार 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 सीटी ही कराई जाती है तो उससे क्या होगा, रेडिएशन डोज ज़्यादा लगने से यहाँ पे कैंसर के चांसेस हो सकते हैं। Not recommended for pregnant women, pregnant women के लिए रिकमेंडेड नहीं है। जैसा कि आपको पता है कि जितनी भी आयोनाइजिंग रेडिएशन के जो डायग्नोस्टिक प्रोसीजर है वो प्रेग्नेंट वुमेन के लिए अपन रिकमेंडेड नहीं करते हैं। अब अपन बात करते हैं कॉन्ट्रास्ट सीटी की। ऐसा नहीं है कि नॉर्मल सीटी ही की जाती है, कॉन्ट्रास्ट सीटी भी की जाती है। अगर अपन कॉन्ट्रास्ट सीटी की बात करें, mother should be restricted from breast feeding their babies for 24 to 48 hours after the contrast media is given. जब मदर को, किसी भी मदर को कॉन्ट्रास्ट मीडिया देके उसके बाद में अगर उसकी सीटी की जाती है तो हम उसको रेस्ट्रिक्ट करते हैं कि वो अपने बेबी को ब्रेस्ट फीड ना कराए कम से कम 24 टू 48 आवर्स। तो ये भी क्या है, डिसएडवांटेज है इसका। Slightly risk of serious allergic reaction to the contrast media, contrast media से थोड़ी एलर्जिक रिएक्शन हो सकती है। अगर यहाँ पे अपन जो सीटी की आपकी जो या फिर जो कॉन्ट्रास्ट सीटी की अगर बात करें तो कॉन्ट्रास्ट सीटी के डिसएडवांटेज वही होंगे जो आपकी कॉन्ट्रास्ट की एक्सरे इमेजिंग या फिर फ्लोरोस्कोपी के होते हैं। ऑब्वियसली बात है, जो कॉन्ट्रास्ट के या फिर कॉन्ट्रास्ट स्पेशल रेडियोग्राफी में जो कॉन्ट्रास्ट के आपके डिसएडवांटेज होते हैं वही आपके सीटी स्कैनिंग में भी डिसएडवांटेज होंगे। तो यहाँ पे अपना कंप्यूटर टोमोग्राफी टॉपिक कंप्लीट होता है। इसी के साथ अब नेक्स्ट लेक्चर में हम नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे। Thank you.